W B C white blood cells या ल्यूकोसाइट्स क्या होते हैं? वो होते हैं हमारे बॉडी के डिफेंस या फिर इम्यून सिस्टम। वो किसी एडल्ट की बॉडी में 4000 से 10000 यानी औसत अनुमान पे 7000 हर माइक्रोलीटर ऑफ़ ब्लड पे होते हैं। यानी डब्ल्यूबीसी अगर इंक्रीज हो, इसका मतलब है कि आपकी बॉडी में कहीं पे इन्फेक्शन ज़रूर होगा। हमारी बोन मैरो जो होती है, वो पाँच तरह के White Blood Cells बनाती है। पहला न्यूट्रोफाइल्स ये जो होती है वो सबसे ज़्यादा एबंडेंट होती है। ये 62 परसेंट पूरे वाइट सेल्स जितने White Blood Cells हैं, उनका भाग बनती है। और वो पहले होते हैं जो इन्फेक्शन से लड़ाई करते हैं। नेक्स्ट है यूसाइनोफाइल्स ये जो होती है, ये सेल्स एलर्जीज के ऊपर लड़ाई करती हैं, यानी एलर्जीज के साथ रिएक्ट करती है एलर्जीज के साथ, जो कि एलर्जीज पहले हम पे अटैक करे उससे पहले। बैसोफिल्स ये थर्ड स्टेज होती है। ये जो होती है वो रेयरेस्ट होती है। वो हिस्टीमाइन रिलीज़ करती है। और ये ये जो हिस्टीमाइन है, वो दूसरे सेल्स को गैदर करता है वाइट सेल्स को। और ये ऑल्सो ये हेरापिन को भी करती लाइक रिलीज़ करती है, जो कि क्लॉट्स को डिसॉल्व करता है। और लिम्फोसाइट्स ये चौथी है। ये जो है, ये सिर्फ़ इन्फेक्शन से लड़ाई करती है और ये इवन कुछ हमारे डिजीजेस से भी इम्यूनि इम्यूनिटी देती है। ये हमारे लिए एंटीबॉडीज़ भी बनाती है जो बहुत ज़रूरी है। लास्ट में है मोनोसाइट्स इनका काम सबसे ज़्यादा सिंपल होता है। ये जो होती है, ये बस साफ़ करने का काम करती है। यानी लास्ट में जब सब इन्फेक्शन मर जाते हैं और थैंक्स फॉर वॉचिंग।